दर्शकों नमस्कार, ईद उल फित्र के इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। और सबसे पहले बीसीएन परिवार की ओर से और nagpur मेट्रो समाचार की ओर से आप सभी को ईद उल फित्र की ढेर सारी मुबारकबाद। दर्शकों, अल्लाह की नेमतों और बरकतों से भरपूर इस्लाम के पवित्र महीने रमज़ान के बाद ईद उल फित्र का त्यौहार मनाया जाता है। पिछले दो वर्षों से कोविड नियमों का पालन करते हुए इस साल की ईद बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाई जा रही है। आइए जानते हैं ईद उल फित्र के दिन क्या किया जाता है और ईद का पर्व कैसे आनंद से मनाया जाता है। आइए देखते हैं माह रमज़ान का पवित्र माह ईद उल फित्र में, आइए देखते हैं।
सन 1624 ईस्वी में पहला ईद उल फित्र मनाया गया था। पैगंबर हजरत मोहम्मद ने बद्र के युद्ध में विजय प्राप्त की थी। यह त्यौहार उसी खुशी में मनाया गया था। ईद उल फितर के अवसर पर पूरे महीने अल्लाह के बंदे अल्लाह की इबादत कर रोजे रखते हैं और कुरान की तिलावत करके अपनी आत्मा को शुद्ध करते हैं।
nagpur शहर की सबसे बड़ी मस्जिद के तौर पे इस समय में मोमिनपुरा के जामे मस्जिद में हम हैं। हम आपको बताते हैं ये वही मस्जिद है जहां पे ईद उल फित्र के लिए बड़ी संख्या में लोग आते हैं, ब-, ज़ियारत करते हैं और इबादत के तौर पे अल्लाह ताला से यही दुआएं करते हैं कि ईद उल फित्र की तमाम लोगों को ढेर सारी मुबारकबाद दी जाती है। हर किसी का कामकाज सुचारू ढंग से चले, हर कोई बरकत अच्छी उनको बरकत मिले, यही दुआएं हर कोई यहाँ आके करता है। इस समय हमारे साथ में मोमिनपुरा के कुछ ऐसे लोग थे जो यहाँ खरीदारी करने के लिए आए, उन्हीं में से हमारे साथ सरफराज ये भी एक साथ है, उनसे जानना चाहेंगे। सरफराज, ये बताएं कि जिस तरह से आज यहाँ का जो माहौल है ईद उल फित्र को लेके काफ़ी खुशियाँ दिखाई दे रही है, काफ़ी व्यापार भी परिपूर्ण रूप से दिखाई दे रहे हैं, दूर दराज से लोग यहाँ खरीदारी करने के लिए आ रहे हैं, कितना बड़ा त्यौहार माना जाता है, क्या कहना चाहोगे और क्या ल-, लोगों के लिए आप दुआएं करते हो?
आ, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि RAMJAN EID जो है वो ईद जो है ब- मुसलमानों के लिए सबसे बड़ी ईद होती है, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक के महीने में सारी इबादतें, रोज़े, अफ्तार, सहरी, सारी चीज़ों का एक माहौल रहता है। और मोमिनपुरा जैसे एरिया के अंदर में जो रौनक रहती है तो यहाँ पर वैसे भी सभी धर्म के लोग आते हैं और ख़रीदारी करते हैं, लेकिन ख़ास तौर से आम, आ, रमज़ानुल मुबारक महीने के अंदर में यहाँ की सजावट है, यहाँ की दुकानदारी, यहाँ के कारोबार में एक अलग ही रौनक रहती है। और आप जो देख रहे हैं, हम यहाँ जामा मस्जिद के पास खड़े हैं, जहाँ पूरे nagpur शहर की ऐतिहासिक मस्जिद है, ये सबसे बड़ी मस्जिद मानी जाती है nagpur शहर की। और यहाँ पर, यहाँ पर हज़ारों लोग जो है कल ईद उल फित्र की नमाज़ अदा करेंगे और देश में अमन और शांति के लिए दुआ करेंगे। वैसे भी रमज़ानुल मुबारक के महीने में रोज़ा रख के सभी मुसलमान जो है, आ, सभी धर्म के लोगों के लिए दुआएं करते हैं। आ, हमारे हिंदुस्तान के अंदर में वैसे भी ये भाईचारा और एकता है, इसीलिए हम सभी लोगों के लिए दुआ करते हैं।
और अभी का जो सांप्रदायिक माहौल है उसके अंदर में भी nagpur शहर एक ऐसा शहर है, ऐतिहासिक शहर, जहाँ पे हज़रत मोहम्मद बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का शहर है। ये आरएसएस की भूमि है, दीक्षा भूमि है, ये एक ऐतिहासिक शहर है nagpur शहर, जहाँ पर अमन और शांति का पैगाम देता है। सभी धर्म के जाति के लोग मिलजुल के त्यौहार मनाते हैं। कल सभी लोग यहाँ पर ईद मनाएंगे तो मिलजुल के मनाएंगे, जो अब पूरे देश को ये पैगाम देता है शहर।
बिल्कुल, रमज़ान ने सरफराज ने जिस अंदाज में बात कही है वो कहीं ना कहीं बहुत दुरुस्त है कि सभी जाति धर्म पंथों के लिए कल परवरदिगार से ये दुआएं करेंगे कि सभी तरफ भाईचारा शांति बनाए रखे, हर किसी के जीवन में बरकत हो और अल्लाह ताला सबके ऊपर में कृपा दृष्टि बरसाएं, ऐसा ही कोई सरफराज का कहना है। तो दर्शकों, अब हम मोमिनपुरा के कुछ और इलाके में लेके जा रहे हैं जहां पे बड़ी संख्या में लोग खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। आप आइए हमारे साथ।
ईद भाईचारे व आपसी मेल का त्यौहार है। ईद के दिन लोग एक दूसरे के दिलों में प्यार बढ़ाने और नफरत को मिटाने के लिए एक दूसरे को गले लगाते हैं।
दर्शकों नमस्कार, इस समय में INBCN की टीम मोमिनपुरा में है। हम आपको बता दें कि ईद उल फित्र के लिए मोमिनपुरा की पूरी दुकानें सजी हुई है, चाहे सूखा मेवा ड्राई फ्रूट हो या सेवई हो या कपड़े का मार्केट, हर जगहों पे लोग बड़े पैमाने पे बड़ी संख्या में आके खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम एक ऐसे सूखा मेवा जो ड्राई फ्रूट बेचते हैं, ऐसे एक दुकानदार के पास चलते हैं और उनसे जानना चाहेंगे कि ईद उल फित्र के दिन लोग आज जो सूखा मेवा ले रहे हैं, कैसा महसूस उन्हें हो रहा है। सर ये बताइए कि जिस तरह से आज बड़े प-, संख्या में लोग यहाँ आकर ये जो ड्राई फ्रूट ले रहे हैं, क्या लगता है आपको, क्या कहना चाहोगे ईद उल फित्र के इस पावन पर्व पर?
ठीक है, ईद के बारे में सब खुशी अच्छी है, बढ़िया है, एक नंबर। और बाकी रहा सवाल मेवे का, मेवा भी काफ़ी समझ लो अच्छा है, लोग आना जाना बढ़िया चल रहा है, सबकी ईद को शुभकामना है। अभी तो रीजनेबल सभी ठीक है रेट, कोई ऐसे ज़्यादा ही रेट नहीं है मेवे के, सब ठीक है मेवे के रेट। अकील बेग।
ईद के दिन मस्जिदों में सुबह की प्रार्थना से पहले हर मुसलमान का ये फर्ज होता है कि वो दान दे। इस दान को ज़कात उल फितर भी कहते हैं।
चाय की एक यदि प्याली हो तो चाय के साथ में बिस्किट भी जरूरी होता है और बिस्किट हर किसी को पसंद है। बिस्किट के कई प्रकार के कई कई प्रकार के बिस्किट भी होते हैं और मोमिनपुरा की ये जो हफीज बेकरी है अपने आप में एक इस समय में हफीज बेकरी के संचालक जावेद भाई हमारे साथ में, उनसे जानना चाहेंगे। जावेद भाई, ये बताइए कि ईद उल फित्र का दिन है, कैसा महसूस कर रहे हो और बेकरी में कितना रिस्पांस मिल रहा है, क्या लोगों की चाहत है, क्या लोगों की मांग है?
सबसे पहले मैं तो ईद उल फितर की सबको बधाई देता, देना चाहता हूँ। और दूसरी बात है कि इतनी महंगाई के कारण हम लोग जो रिस्पांस देना चाहते हैं वो दे नहीं पाए। महंगाई, हम तो देने देने से बहुत अच्छा चाहते थे हम लोग।
पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष का कैसा काम का रहा है?
काम ऐसा है सर, काम तो बहुत अच्छा वो है, बाकी हम लोग इतना रिस्पॉन्स नहीं दे पा रहे हैं। उम्मीद तो बहुत करे थे, दो साल का लॉकडाउन हमने जो झेले, इस बार उम्मीद अच्छी थी कि अच्छे से अच्छा लोगों को दिया जाए, पर हम वो चीज़ नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं।
सुबह उठकर ईदगाह और मस्जिदों में नमाज अदा की जाती है और खुदा का शुक्र अदा किया जाता है कि उसने पूरे महीने उन्हें रोजे रखने की शक्ति प्रदान की। इस्लाम धर्म में मान्यता है कि रमजान में रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं। इस महीने में की जाने वाली इबादतों का सवाब कई गुना बढ़ जाता है। रमजान के महीने को 10-10 दिन करके तीन हिस्सों में बांटा जाता है और इसे अशरा कहते हैं। पहले अशरा में माना जाता है कि अल्लाह रहमत करते हैं। कहा जाता है कि दूसरे अशरा में गुनाहों की माफी होती है, जबकि तीसरे अशरा में जहन्नुम की आग से खुद को बचाने के लिए प्रयास किया जाता है। ईद उल फितर का पावन पर्व पूरे भारतवर्ष में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है और इसी श्रृंखला में nagpur के मोमिनपुरा में ईद उल फितर की रौनक देखते ही बन रही है। जगह-जगह पर खरीदार कपड़ों की खरीदारी, सेवैयां खरीदते हुए नजर आ रही हैं। इस साल हर साल की अपेक्षा दुकानों में भीड़ बड़ी मात्रा में देखने को मिल रही है। गौरतलब रहे कि बीते दो साल से ईद का त्यौहार अच्छे से नहीं मनाया गया। इसका कारण था कोविड नाइन्टीन। लेकिन इस बार जैसे-जैसे मामले कम होते जा रही हैं, त्योहारों की रौनक वैसे-वैसे ही बढ़ती ही जा रही है। पिछले दो साल के मुकाबले इस साल ईद की धूम बाजारों में देखते ही बन रही है। ईद उल फितर के इस खास मौके पर पेश है हमारे संवाददाता संजय मीरे, इनकी मोमिनपुरा से ग्राउंड रिपोर्ट। आइए देखते हैं।
सर आज तो वैसे कंफर्म है चांद का, है ना, तो आज तो आज चांद दिख जाएगा तो कल तो ईद कंफर्म है, पक्का में है। वैसे कल तो कोई उम्मीद नहीं थी किसी को, आज तो ईद, कल तो ईद होना ही है, आज चांद रात कंफर्म है। मुबारकबाद तो सभी को मुबारकबाद तो ये देंगे कि भाई सही अमन और शांति से रहे, है ना, सभी लोग और खुशहाली से रहे। और जो इतना जो चल रहा है, अपन कोई नहीं चाहता कि ऐसा कुछ, ऐसा कुछ हो करके सब अच्छा सब चलता रहे और सब मिलजुल कर सब त्यौहार मनाए। ये तो सभी का सब लगा हुआ है, सब पीछे सबके त्यौहार बार सभी की परेशानी झेल रहे हैं दो साल से लोग। हम भी चाहते हैं सर कि सब एक अच्छा सब निकल जाए सबके त्यौहार बार, एक खुशी इसी में है और क्या है, क्या रखा है, है ना सर। सब मिलकर एक त्यौहार मनाए तो ज़्यादा बेटर है।
तमन्ना आपकी सभी पूरी हो जाए, हो आपका मुकद्दर इतना रोशन कि आमीन कहने से पहले ही आपकी हर दुआ कबूल हो जाए। INBCN के सभी दर्शकों को ईद मुबारक।
तो दर्शकों, इस तरह से हम मोमिनपुरा में आए थे। मोमिनपुरा के हर दुकान में हमने एक चक्कर काटा और हमने ये देखा कि वहाँ पे किस तरह किस तरह से खरीदारी करते हुए लोग नजर आए। ईद उल फित्र के लिए लोग बड़े पैमाने पे आज दुकान में आए। मोमिनपुरा के हर चौराहों पे, हर गली में एक दुकान सजी हुई दिखाई दी। हर कोई यहाँ पे आके अपने मनपसंद चीज़ें खरीदते हुए नजर आ रहा है। जब हमने यहाँ के लोगों से बात किया तो लोगों ने यही कहा कि ईद उल फित्र की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। इस देश में अमन शांति भाईचारा बने रहे, सबके कामकाज सुचारू ढंग से होते रहे और परवरदिगार आप सभी को बरकत दे, ऐसा कुछ लोगों का कहना था। ईद उल फित्र की आप सभी को INBCN NEWS परिवार की ओर से और nagpur मेट्रो समाचार की ओर से ढेर सारी मुबारकबाद। nagpur के मोमिनपुरा से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS nagpur। तो दर्शकों, ये था स्पेशल प्रोग्राम ईद उल फित्र का। अगली बार फिर किसी ऐसे पावन पर्व त्योहार को लेकर हम आपसे रूबरू होंगे। तब तक दीजिए संजय मीरे को इजाजत और आप सभी को फिर से एक बार INBCN परिवार और nagpur मेट्रो समाचार की ओर से ढेर सारी मुबारकबाद। नमस्कार।